मेरा नाम संजे कुमार सुनिये गया, मैं राची जाखन से आए हूँ और मेरा भकंदर का सिकायत थी जो हमने इलाज करवाई राची में करवाई और राची में इलाज कराने के बाद कॉपरेशन भी एक बार वोच की थी उसके बाद ना ठीक होने के क्यारण से मैं दो साल और क नहीं दूसरे जगा बहुत जगा पता करते रहा तो हमको संतुष्ट ना होने के वज़ा से मैं ने उपरेशन दोबारा नहीं कराई तब किसी एक वेक्ति ने बताया मुझे कि सरीन चले जाब वहाँ पर अच्छे इलाज होते हैं तो मैंने पहले भी सुना था तो नजर अं की मिलते हैं उसके बाद हम और मेरे बड़े भैईया मेरे बड़े साले साध में आये और एक दोस्त भी साध में साथ में आये पांच लोग open उसके बाद हम लोग मिले डाप्टर साहब से, डाप्टर साहब से मिलने के बाद उसने अपना चेक किया, तो उसने बताया मुझे कि आप क्यों तो फेक चुला है, तो उसके बाद हमने सोचा कि इसका इलाज है कि नहीं, मैंने डाप्टर साहब से पूछा, कि 100% सियोर है कि नह ही होगा तो वो बुले कि 100 पर्शेंट ठीक होंगे तो हम यहां से उनसे पुछे कि डॉक्टर साफ पिर हमको बताये कि आप कितने दिन से एक प्रॉलम है तो हमको जहां तर प्रॉलम लग रही थी 6-7 साल से तो थी तो उसके बाद हम वहां से है तब इसको हाथ लगाई और ना सी ओर है तो फिर इसको छुड़ दीजे तो बहुत हम आपको ठीक कर देंगे उसके बाद हम यहां से इमाराय के लिए पुछ अंडिगर भेज़ दिए और चंडिगर से इमाराय कराने के बाद फिर हम आया है आने के बाद फिर ऑप्रेशन त अब हमको किसी तरह प्रलम नहीं है आज 27 दिन हो गई 27 दिन में 70% में ठेक हो 30% बागी बचे हुए है 30% डाक्टर साब ने हमको चुटी दे दिये और चुटी देने के बाद वो बोले कि आप जाईए घर में ड्रेसिंग कराईए और एक मैना में दोबारा मिले और डाक्टर साब से तुड़ा साब खुश से इसलिए कि डाक्टर साब उनको बारगिनी से हर्चीज बताए हर्चीज समझाए और किसी का फेक्शला हो यह ऐसी बीमारी है कि आदमी सर्म के आगे इसको कोई नहीं बताना चाहता है मगर इससे सर्म नहीं करनी चाहिए बोडी का पाट कहे भी कोई आग आपका खराब हो तो उसको आपको डाक्टर से मिलना ही चाहिए जिस डाक्टर का इस्पेरियंस है जहां पे इसका अच्छा ट्रिट्वेंट है वहां कहीं ना कहीं मिलना जरूर है और आना उस्पिटल से हम खुश है कि अच्छे इलाज अभी तक तो लगा है अब आगे क्या 30% है 30% क्या होती है इसका हम उपरवला भावान के लिए किर्पा बचाहिए और अच्छे से है कि किसी का फिर्चुला हो आप आए शरीन में और डाक्टर साहब से एक बार जरूर मिले